आओ जी आओ गुरु आओ जी आओ मेरे आंगन आओ ना गाओ रे गाओ सब मिलकर गाओ गुरु गुण आज गाओ ना। आओ जी आओ गुरु आओ जी आओ मेरे आंगन आओ ना गाओ रे गाओ सब मिलकर गाओ गुरु गुण आज गाओ।
वीर स्वामी की शासन प्रभाविकाओं प्रवर्तनी पूज्य गुरनी महासाध्वी श्री कैलाशवती जी महाराज की। दो पंख दिए होते हो, दो पंख दिए होते तो उड़ के आती तेरे दरबार प्रभु, तेरे चरणों में गिर के मैं लेती जन्म सुधा प्रभु। दो पंख दिए होते हो, दो पंख दिए। तेरी ज्योति की किरणों से अंधकार मेरा मिटता, तेरी भक्ति की गंगा से मन दर्पण ये खिलता, तेरी ज्योति की किरणों से अंधकार मेरा मिटता, तेरी भक्ति की गंगा से मन दर्पण ये खुलता। दो प्यासी नैना ये हो, दो प्यासी नैना ये, ये जी भर करते तेरा दीदार प्रभु, तेरे चरणों में गिर के मैं लेती जन्म प्रभु, दो पंख दिए होते हो, दो पंख दिए। ये हीरे ये मोती सब झूठी माया है, झूठे रिश्ते नाते झूठी ये काया है। ये हीरे ये मोती सब झूठी माया है, झूठे रिश्ते नाते झूठी ये काया है। फिर पाप की गठरी को हो, फिर पाप की गठरी को ये मनवा ढोता क्यों हर बार प्रभु। तेरे चरणों में गिर के मैं लेती जन्म सुधार प्रभु, दो पंख दिए होते हो, दो पंख दिए होते। परम पिता परमात्मा शासनेश प्रभु भगवान महावीर स्वामी के चरणों में मेरा कोटि कोटि वंदन। मेरी अनंत अनंत उपकारी जीवन निर्मात्री गुरुनी मैया के पावन चरण कमलों में मेरा भावभीना वंदन। उपस्थित भव्य आत्माओं, गुरु जी महाराज के पावन चरण कमलों में रहकर जो कुछ मैं ग्रहण कर रही हूँ वही आपके समक्ष कुछ देर सुनाना है। श्रमण भगवान महावीर स्वामी की वाणी। गौतम स्वामी ने श्रमण भगवान महावीर स्वामी से प्रश्न किया, कहंग चरे कहंग चिठे कहंग मासे कहंग सये कहंग भुजंतो भासंतो पाव कमंग ना बंधई। हे भगवान, हम कैसे चलें, कैसे खाएं, कैसे पिए, कैसे बैठे, कैसे उठे, जिससे हमारे पाप कर्मों का बंधन ना हो। तो भगवान महावीर ने गौतम स्वामी को समाधान करते हुए उन्हें बताया, उन्होंने फरमाया, जयंग चरे जयंग चिट्ठे जयंग मासे जयंग से जयंग भूजंतो भासंतो पाप कमंग ना बंधई। हे गौतम, हम यतना से चले, यतना से सोए, यतना से खाएं, यतना से बैठे, जिससे हमारे पाप कर्मों का बंधन नहीं होता। तो आज इसी दौरान aatma channel वाले जो अपना क्या है यहाँ पर आए और अपनी विनती को रखा और उन्हीं की विनती को स्वीकार करते हुए भगवान महावीर की वाणी जो आपके समक्ष क्या है बताने जा रही है। ये चतुर्मास के दिन जो चल रहे हैं, चातुर्मास क्यों किया जाता है? चातुर्मास जिसे वर्षावास भी कहा जाता है, भगवान महावीर ने साधु संतों के लिए 4 महीने एक जगह रुकने के लिए क्या है ये नियम बनाए हैं और 8 महीने निरंतर वे क्या है विहार करते हैं। तो इस बार का ये चतुर्मास अहमदगढ़ मंडी वालों को क्या है प्राप्त हुआ। उनकी भाववीरी विनती को स्वीकार करते हुए अहमदगढ़ मंडी में क्या हुए, सातापूर्वक यहाँ पर आए, क्योंकि इन दिनों में जो माहौल ऐसा चल रहा है, ये महामारी की बीमारी कोरोना जो क्या है चल रही है, इसको देखते हुए अम्बाला वालों ने बहुत क्या है अपनी विनती को रखा, लेकिन आपकी भी विनती क्या है कुछ कम नहीं थी। तो इसी भाव विनती को स्वीकार करते हुए क्या हुए, अहमदगढ़ मंडी में पहुँचे और 4 जुलाई को चतुर्मास क्या हो गया, प्रारंभ हो गया। तो ये चतुर्मास चल रहा है। इस कोरोना के कारण प्रवचन क्या है नहीं हो पा रहा। तो ये चतुर्मास जो संदेश लेकर के आया है कि हमें 4 महीने अपने जीवन को किस प्रकार व्यतीत करना है, जप तप आदि के द्वारा, दान पुण्य आदि के द्वारा अपने जीवन को क्या करना है, सफल बनाना है, महान बनाना है। क्योंकि भगवान महावीर ने मोक्ष में जाने के लिए 4 मार्ग हमें बताए, दान, शील, तप और भावना।
सबसे पहले अगर आपकी भावना श्रेष्ठ है तभी तो आप दान करेंगे। अगर आपकी भावना श्रेष्ठ है तभी क्या है, शील का पालन करेंगे। अगर आपकी भावना श्रेष्ठ है तभी तो तप को क्या है, अंगीकार किया जाएगा। तो ये मोक्ष में जाने के लिए चार मा ये चार क्या है अंग, ये मार्ग जो भगवान ने हमें बताए और इसे हमें क्या करना है, स्वीकार करना है। चतुर्मास के अंदर क्या क्या किया जाता है ये आप सभी जानते हैं। पोषध व्रत, दया आदि, एकाशना, आइम्बिल तप, अठाई मास खमन आदि, जितनी जितनी शक्ति है हमारे जीवन के अंदर, उस शक्ति के अनुसार हर व्यक्ति क्या करता है, तप की आराधना करता है। क्योंकि तप करने से हमारे संचित कर्मों का क्या हो जाता है, क्षय हो जाता है, हमारे कर्म नष्ट हो जाते हैं। तो ये चतुर्मास जो संदेश लेकर के आया कि चतुर्मास के अंदर हमने क्या करना है, किस प्रकार रहना है। अगर हम विवेकपूर्ण रहेंगे तो हमारे कर्मों का बंधन नहीं होगा। विवेक से बोलेंगे, विवेक से खाएंगे, विवेक से चलेंगे, विवेक से हर क्रिया करेंगे। तो भगवान महावीर ने सिर्फ एक ही सूत्र रखा है, यतना विवेक, जिसे आप आम भाषा के अंदर क्या कहते हैं, सभ्यता कहते हैं। अगर यही बातें हमारे जीवन में नहीं हैं तो हम अपने जीवन के अंदर कर्मों का बंधन करते हुए चले जाएंगे। तो कर्मों का ये बंधन, कर्मों को काटने के लिए जो भगवान महावीर ने ये चार महीने के ये क्या है समय बताया है, जो साधु संत आपकी नगरी में आते हैं धर्म ध्यान जप तप आदि करवाने के लिए, समायिक आदि, पोषद आदि, दयाव्रत तप जप आदि के लिए जो आपको क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं। और यहाँ पर भी क्या है, प्रतिदिन आइम्बिल चल रहे हैं और जिसकी जितनी अपनी शक्ति है, हमारी बहनें लंबे एकाशनों में भी क्या है लगी हुई हैं और प्रतिदिन नवकार महामंत्र का जाप भी क्या हो रहा है, चल रहा है। यही कार्य और यही भावनाएं और यही क्या है हम करते हुए चले जाएंगे तो अवश्य ही हमारे कर्मों का जो बंधन है ये कटता हुआ चला जाएगा। क्योंकि आज व्यक्ति अपने जीवन के अंदर सुख पाना चाहता है और जब तक सुख के कार्य नहीं करेंगे तो सुख की प्राप्ति नहीं होगी। अगर हम पाप के मार्ग पे चलते रहेंगे तो हमें पुण्य का फल नहीं मिल सकता। पुण्य को पाने के लिए हमें क्या करना होगा, पापों को छोड़ना होगा। जो ये छोटी छोटी बातें भगवान महावीर ने बताई कि हमें क्या करनी है, जीवों की रक्षा करनी है, रात्रि भोजन नहीं करना, विवेक से रहना, दान पुण्य आदि करके अपने जीवन को क्या करना है, महान बनाना है। तो जो भी भव्य आत्मा अपने जीवन के अंदर धर्म की आराधना करेंगे, ये चार महीने जो हमें धर्म की कमाई करने के लिए मिले हैं, जिस प्रकार एक किसान क्या करता है, चार महीने खेती करता है, उस क्या है अन्न को बोता है और आठ महीने उस करी हुई कमाई को खाता है। इसी प्रकार ये धर्म की कमाई जो हम भी क्या है कर रहे हैं और इसे भी हमने क्या करना है, इकट्ठा करना है और आठ महीने तक ये कमाई करते हुए अपने कर्मों की निर्जरा करनी है। तो जो भी भव्य आत्मा अपने जीवन के अंदर ऐसा चिंतन और ऐसा मनन करेंगे, उनके जीवन का अवश्य ही कल्याण होगा और वही आत्मा यहाँ भी सुखी और आगे भी क्या है सुखी बनती हुई चली जाएगी। तो इसी भावना के साथ ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। बोलिए श्रमण भगवान महावीर स्वामी की। श्री उत्तराध्याय सूत्र के अंदर भगवान महावीर स्वामी ने चार कषायों का वर्णन जो हमारे समक्ष रखा है। कषाय किसे कहते हैं? कश जमा आय, जो हमारे संसार की वृद्धि करे उसे कषाय कहा जाता है। उन कषायों के बारे में भगवान महावीर फरमा रहे हैं, कोहंग पिए पन्ना सही मानंग विनय नासनो, माया मितानी नासई लोह सब विनाशनो। क्रोध करने से प्रीति का नाश होता है, मान करने से विनय का नाश होता है, माया करने से मित्रता का नाश होता है। और जब व्यक्ति के अंदर लोभ की प्रवृत्ति आती है और लोभ आने से सभी सद्गुणों का विनाश हो जाता है। भगवान महावीर क्रोध, मान, माया, लोभ इन कषायों के बारे में बता रहे हैं कि ये कषाय जो हमारे संसार को बढ़ाते हुए जा रहे हैं और जब तक इन कषायों की क्या है मंदता नहीं होगी तो हम मोक्ष को प्राप्त नहीं कर सकते। क्रोध के बारे में आप सभी जानते हैं कि क्रोध करने से क्या होता है, हमारा भी नुकसान होता है और सामने वाले का भी नुकसान होता है। क्योंकि जब व्यक्ति के जीवन में क्रोध आता है तो उसकी आंखें बंद हो जाती हैं और मुंह खुल जाता है, क्योंकि उसका विवेक नष्ट हो जाता है। वो सोचता है कि जो मैं कह रहा हूँ वह क्या है, सही है। आगमों के अंदर चंडकोशिक के जीवन का वर्णन आता है कि उसने भी अपने जीवन के अंदर क्रोध किया था पूर्व जन्म के अंदर, और जब जंगलों के अंदर भगवान महावीर स्वामी पधारे और वह चंडकोशिक फुंकारता हुआ उनके चरणों के पास आ जाता है। जैसे ही आया उसका जोर नहीं चला और उसने क्या है, डंक भगवान महावीर के अंगूठे में मारा और अंगूठे में जैसे ही डंक मारा तो खून की जगह दूध की धारा बह निकली, क्योंकि तीर्थंकरों का अतिशय ऐसा ही होता है। तो भगवान महावीर ने उन्हें उपदेश दिया, संभुज चंडकौशिक संभुज, अपने जीवन काल को देखो, अगर अब भी ऐसे क्रोध करते रहे तो तुम्हारा जीवन क्या हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। पूर्व जन्म के अंदर तुमने क्रोध किया और उस क्रोध के कारण आज क्या है, तुम तिर्यंची योनि के अंदर क्या है पैदा हुए, और अगर अब भी ऐसा करते रहे तो तुम्हारी गतिमति क्या हो जाएगी, बिगड़ जाएगी। तो भगवान महावीर स्वामी ने उनके जीवन काल के बारे में बताया और जैसे ही उस चंडकौशिक ने अपने जीवन काल को देखा और जीवन काल को सुन करके उनकी आत्मा भी क्या हो गई, जागृत हो गई। उसी टाइम उन्होंने अपने क्रोध को दूर किया, क्योंकि कहते हैं कि अगर क्रोध को जीतना चाहते हो तो क्षमा को जीवन में क्या करना होगा, धारण करना होगा। क्रोध को क्या है, क्षमा से ही हम जीत सकते हैं। तो उस चंडकौशिक ने जीवन में क्षमा को क्या है धारण किया और क्रोध से दूर हुआ, तो वह जो त्रियंच योनि के अंदर था अंत समय में मरकर आठवें देवलोक का क्या बन गया, मेहमान बन गया। दूसरे नंबर पर मान के बारे में बताया। मान कह लीजिए, अभिमान कह लीजिए, घमंड कह लीजिए, क्योंकि आज व्यक्ति मैं के अंदर में जी रहा है, अहं की भावना के अंदर क्या है जी रहा है। वो सोचता है कि मेरे से बड़ा कोई भी नहीं है, संसार के अंदर मैं ही सब कुछ हूँ, और ये मैं ही इंसान को क्या करती है, नीचे गिरा देती है। क्योंकि आज व्यक्ति का जीवन एक घासलेट के समान बन गया है। जिस प्रकार कहते हैं कि अग्नि के अंदर हम जितनी क्या कर, आग के अंदर जितनी क्या करेंगे, यानी उस सामग्री को डालते जाएंगे तो वह अग्नि क्या होती है, बढ़ती हुई चली जाती है। लेकिन अगर हमारा जीवन फायर ब्रिगेड की तरह बन जाए, क्योंकि फायर ब्रिगेड क्या करती है, उस आग को बुझाती है, उसी प्रकार अगर हमारा जीवन फायर ब्रिगेड के समान बन जाएगा तो अभी हम अहंग भाव से क्या हो जाएंगे, दूर हो जाएंगे। क्योंकि ये अहंग भाव, ये मैं की भावना ही क्या होती है, इंसान को जो ऊंचा चढ़ा हुआ है उसे नीचे गिरा देता है। वो सोचता है कि मेरे से बड़ा कोई भी नहीं है। इसीलिए भगवान महावीर ने बताया कि अगर मान को जीतना चाहते हो तो जीवन के अंदर विनय को अंगीकार करना होगा। जहाँ पर विनय है वहाँ पर मान नहीं है, और जहाँ पर मान है वहाँ पर विनय नहीं है। क्योंकि भगवान महावीर ने बताया विनय मूलो धम्मो, विनय ही क्या है, धर्म का मूल है। जिसके अंदर विनय ही नहीं है, नम्रता ही नहीं है, वह क्या है, खाली का खाली रह जाता है।
जिस प्रकार कहते हैं कि अधजल गगरी छलकत जाए, एक छोटी सी गगरी के अंदर अगर थोड़ा सा पानी है तो वह धीरे धीरे छलकता छलकता क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो हमें अगर मान से दूर होना है तो विनय को अंगीकार करना होगा। और तीसरे नंबर पर है माया। माया कह लीजिए, कपट कह लीजिए, धोखा कह लीजिए। आज व्यक्ति इस माया के अंदर ही क्या हो रहा है, जी रहा है। वह दूसरों को ठगने में क्या है, बड़ी चतुराई खेलता है। वो सोचता है कि अरे मैं ही क्या हूँ, समझदार व्यक्ति हूँ, सामने वाला तो मूर्ख व्यक्ति है, और दूसरों को ठगता हुआ चला जाता है और एक दिन खुद ही क्या हो जाता है, ठग जाता है। मल्लीनाथ भगवान के जीवन की कहानी आती है, सभी जानते हैं कि उन्होंने भी अपने जीवन के अंदर अपने मित्रों के साथ क्या करी थी, माया करी थी, और वो माया का फल उन्हें भोगना पड़ा। उन्होंने क्या है, तीर्थंकर के रूप में जन्म तो लिया, लेकिन स्त्री रूप में उन्हें क्या करना पड़ा, जन्म लेना पड़ा। तो ये माया जो क्या है, बड़ी ही ठगनी है, जो हमारे जीवन को क्या करती है, पतन की ओर ले जाती है। इसीलिए भगवान महावीर ने बताया कि अगर माया को जीतना चाहते हो तो जीवन के अंदर सरलता को क्या करना होगा, अंगीकार करना होगा। क्योंकि एक बार भीड़ लगी हुई थी और उस भीड़ के अंदर किसी ने पूछा कि स्वर्ग का अधिकारी कौन है, तो एक व्यक्ति ने छोटे से बालक को उठाया और उसे कहा कि ये स्वर्ग का अधिकारी है। तो सभी आपस में चर्चा करने लगे कि जब एक छोटा सा बालक स्वर्ग का अधिकारी बन सकता है तो हम अधिकारी क्यों नहीं बन सकते। तो उन्होंने कहा कि जब हमारा जीवन बालक के समान हो जाएगा, क्योंकि बालक जैसा अंदर होता है वैसे ही बाहर होता है। क्योंकि अगर आप उसे कहेंगे कि रो कर के दिखाओ तो वह रोएगा नहीं, आप कहेंगे कि हंस कर के दिखा तो वह हंसेगा नहीं, क्योंकि वह बच्चा जैसा क्या है, एक दर्पण के समान उसका स्वच्छ जीवन है, लेकिन जैसे जैसे वह बड़ा होता है तो उसके जीवन के अंदर भी क्या होता है, कपटता आ जाती है, माया आ जाती है। और जहाँ पर माया आ जाती है वह धर्म का शरण अंगीकार नहीं कर सकता, क्योंकि धर्म का निवास कहाँ होता है, जहाँ पर सरल हृदय है, स्वच्छ हृदय है, वहीं पर ही धर्म का क्या होता है, निवास होता है। तो भगवान महावीर ने बताया कि माया को अगर जीतना है तो सरलता को क्या करना होगा, अंगीकार करना होगा। और चौथे नंबर पर है लोभ। और लोभ तो क्या है, सबसे भयानक शत्रु है। ये लोभ, ये तृष्णा, ये लालच, और जब व्यक्ति के जीवन में आता है तो इंसान के सभी सद्गुण क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं।
ये लोभ एक ऐसी चीज है जो इंसान नीच से नीच कार्य करने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि लोभी व्यक्ति के जीवन का क्या है, प्रवृत्ति कैसी होती है। एक शहद की मक्खी जो क्या करती है, दिन रात मेहनत करती है, उस शहद को जोड़ती है, उस शहद को इकट्ठा करती है, लेकिन ना खुद खाती है ना दूसरों को खाने देती है। ऐसे ही जो लोभी व्यक्ति होते हैं, जो तृष्णावान व्यक्ति होते हैं, उनकी इच्छाएं ना तो कभी पूर्ण हुई और ना ही होगी। इच्छा हो आकाश मा अनंतिया, ये इच्छा आकाश के समान अनंत है। जिस प्रकार आकाश का कोई और छोर नहीं, उसी प्रकार हमारी इच्छाओं का भी कोई अंत नहीं है। क्योंकि इच्छाओं का अंत पाने के लिए हमें क्या है, लोभ को जीतने के लिए संतोष को धारण करना होगा। आज व्यक्ति कहता है कि महाराज मैं बहुत दुखी हूँ, मेरा ये कार्य नहीं हो रहा, मेरा वो कार्य हो नहीं हो रहा। क्योंकि जब तक हमारे जीवन के अंदर लोभ की प्रवृत्ति रहेगी तो आप चाहे कितना ही कुछ करते चले जाएं, कितना ही व्यापार बढ़ाते चले जाएं, जब तक लोभ का अंत नहीं है तो आपको जीवन के अंदर सुख की प्राप्ति नहीं हो सकती। क्योंकि कंपिल राजऋषि भी दो मासा सोना लेने के लिए राजा के दरबार में गए थे, लेकिन इच्छाएं क्या हो गई, बढ़ गई। राजा ने उन्हें सोचने का समय दिया और उन्होंने कहा कि जो मांगोगे वही दूंगा। मन के अंदर क्या आ गया, लोभ आ गया, लालच आ गया। अशोक वाटिका में बैठे हैं, महाराज ने सोचने का समय दिया, सोच रहे हैं दो मासा सोने से क्या बनेगा, चार पे आ गए, चार से क्या बनेगा, आठ पे आ गए, आठ से क्या बनेगा। राजा ने मांगने के लिए कहा है तो पूरा राज्य ही क्यों ना मांग लूं। कहाँ पर आ गए, दो मासा सोना लेना था, लेकिन चलते चलते राज्य के ऊपर ही पहुंच गए। लेकिन तभी विचारों ने पलटा खाया, विचार बदले कि अरे तू कैसा व्यक्ति है, दो मासा सोना मांगने आया था और मांगते मांगते कहाँ पहुंच गया, राजा का राज्य। नहीं, मुझे ऐसा राज्य नहीं चाहिए। वहीं पर चिंतन कर रहे हैं और चिंतन करते करते जब अपने भावों का परिवर्तन हुआ तो वहीं पर बैठे बैठे उन्हें केवल ज्ञान की प्राप्ति हो गई। वो भी हमारे जैसे ही इंसान थे, लेकिन आज हमारे जीवन के अंदर ये क्यों नहीं होता? ये इसलिए नहीं होता क्योंकि हमारे उस तृष्णाओं का कोई अंत नहीं है, इच्छाओं का कोई अंत नहीं है। क्योंकि बताया भी है, आशा कदे बंदे दिया होंदियां न पूरियां, आशा कदे बंदे दिया होंदियां न कलपदा बथेरा ताबी रंदियां अधूरियां, कलपदा बथेरा ताबी रंदियां अधूरियां। ये इच्छाएं, ये तमन्नाएं, ये हमारी कभी भी पूर्ण होने वाली नहीं है। इंसान संसार से चला जाता है, लेकिन इच्छा क्या हो जाती है, कभी पूर्ण नहीं होती। इच्छाएं क्या है, पड़ी रह जाती हैं। आगा अपनी मौत से कोई बशर नहीं, आगा अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान सौ वर्ष का पल की खबर नहीं। इंसान क्या सोचता है कि मेरे आगे बच्चे आएंगे तो उनके लिए क्या करें, जमा पूंजी जमा करके रखें, तिजोरियों में भर करके रखें, लेकिन ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि ये ज़िंदगी, ये जीवन एक पानी के बुलबुले के समान है, कब ख़त्म हो जाए कुछ पता नहीं चलता। इसीलिए भगवान महावीर ने ये चार कषायों का जो क्या है वर्णन हमारे समक्ष किया है कि हमने जो चातुर्मास के ये दिन चल रहे हैं, इन कषायों की मंदताओं को क्या करना है, कम करना है, इनको घटाना है। ना जाने इस संसार के अंदर कितने जन्म मरण कर लिए, और जब तक भावों की शुद्धता नहीं होगी, इन कषायों की मंदता नहीं होगी, तो हम मोक्ष की प्राप्ति नहीं कर सकते। तो आइए अपने जीवन को बदलने की कोशिश करें, कषायों से दूर हटें, भगवान के बताए हुए मार्ग पर चलने की कोशिश करें, और जब चलेंगे तो एक ना एक दिन अवश्य ही क्या होगा, हमें भगवान महावीर का वे बताया हुआ मार्ग, जो मोक्ष का मार्ग है, अवश्य ही जो हमारी मंजिल है, हमारा असली घर है, वह मोक्ष का घर है। तो उस मोक्ष का घर पाने के लिए हमें क्या करना है, इन कषायों से, इन चीज़ों से दूर होना है और जीवन के अंदर धर्म का आलंबन लेना है, धर्म का सहारा लेना है। और जो धर्म की शरण को अंगीकार करता है उनके जीवन का अवश्य ही कल्याण होता है। वही आत्मा, आत्मा से महात्मा और महात्मा से परमात्मा के मंजिल को तय करती हुई चली जाती है। बोलिए श्रमण भगवान महावीर स्वामी की। शासन प्रभाविकाओं प्रवर्तनी पूज्य गुरुनी महासाध्वी श्री कैलाशवती जी महाराज की। सरल आत्मा पूज्य गुरुनी महासाध्वी श्री प्रतिभा जी महाराज की। जैन धर्म की। संसार के सभी महान पुरुषों की।
नमो अरिहंतानंग नमो सिद्धानंग नमो आयरियनंग नमो उदयनंग नमो लोये सब सावनंग नमो नानस नमो दंसंस नमो चरेतस नमो तवस्य चतारि मंगलम हरिहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहू मंगलम केवली पनातो नमो मंगलम चतारे लघुतमा हरिहंता लघुतमा सिद्धा लघुतमा साहू लघुतमा केवली पनातो नमो लघुतमा चतारे शरणं पवजामि रंते शरणं पवजामि सिद्धे शरणं पवजामि साधु शरणं पवजामि केवली पनातो दमो शरणं पवजामि अरिहंतों का शरणा सिद्धों का शरणा साधुओं का शरणा केवली प्ररूपी दया धर्म का शरणा जय चार शरणे दुख हरने और न शरणा जो कोई बाप प्राण।
आचार्य जी के आदेशानुसार कथा अभी नहीं हो रही, परंतु लोग सोशल डिस्टेंसिंग मना, म, मन, के हिसाब से थोड़ी थोड़ी संख्या में महाराज श्री जी के दर्शन हेतु आ रहे हैं। साथ ही साथ हमें पता चला है कि aatma channel वालों ने ये बहुत अच्छा प्रयास किया है, हम उनको बधाई देते हैं कि वो अपने चैनल के थ्रू हर जगह पहुंचकर कथा का अपने चैनल से प्रसारण कर रहे हैं। मैं aatma channel वालों को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि उनका ये बहुत अच्छा प्रयास है, हम उनकी प्रशंसा करते हैं। साथ ही साथ भगवान श्री महावीर स्वामी जी से बेनती करते हैं कि वो म-, ये महामारी को जल्द से जल्द विदा करें, ताकि हमें भी महाराज श्री जी के प्रवचनों का मौका मिल सके और सभी सुख शांति से अपना जीवन व्यतीत करें। जय जिनेंद्र।
आओ जी आओ गुरु आओ जी आओ, मेरे आंगन आओ ना, गाओ रे गाओ सब मिलकर गाओ, गुरु गुण आज गाओ ना।